नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम। GOV News में आपका स्वागत है। GOV News में हम आपको modi sarkar से जुड़ी हुई सारी योजनाओं की अपडेट लाते रहते हैं। मुस्लिम समुदाय के लिए modi sarkar ने ईद पर एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है। भारत में ईद उल फितर का त्यौहार हँसी खुशी से मनाया गया। ईद के दिन modi sarkar ने मुसलमानों को एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है। modi sarkar द्वारा किए गए इस ऐलान के बाद मुस्लिम समुदाय में खुशी की लहर दौड़ गई है। इसी तरह की खबर हम आपको बता रहे हैं। modi sarkar ने मुस्लिमों के लिए बहुत बड़ा योजना का ऐलान किया है। आपको हम इस तरह की योजनाएँ लाते रहते हैं। आप कमेंट बॉक्स में अपना नाम और अपने राज्य का नाम लिख दें ताकि हम उस राज्य से जुड़ी हुई जो भी अपडेट, जो भी खबर सरकार से जुड़ी हुई आती है वो हम आपको देते रहते हैं। इसलिए आप कमेंट बॉक्स में अपना नाम और अपने राज्य का नाम जरूर से लिखें। तो आपको आगे बढ़ते हैं और बताते हैं कि modi sarkar ने अल्पसंख्यक समुदाय के लिए क्या बड़ा योजना का ऐलान किया है। lok sabha chunav में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन ने अभूतपूर्व जीत दर्ज की है। आप जैसा कि जानते हैं कि modi sarkar 2014 के बाद फिर से 2019 में चुनाव जीतकर फिर से modi sarkar और प्रधानमंत्री मोदी प्रधानमंत्री बन चुके हैं। तो वो अल्पसंख्यक समुदाय पर बहुत ध्यान दे रहे हैं ताकि वो चाहते हैं कि सारा समुदाय, सारा समाज मिलकर के एकजुट होकर के देश में रहे, किसी के बीच भेदभाव न रहे। इसलिए modi sarkar ने चुनाव जीतने के पश्चात एनडीए गठबंधन ने नरेंद्र मोदी को संसदीय दल का नेता चुना और उन्हें प्रधानमंत्री बना दिया। संसदीय दल का नेता चुने जाने के बाद नरेंद्र मोदी ने इस जनादेश को जाति और धर्म की राजनीति के खिलाफ बताते हुए कहा था कि देश के लोगों ने हमें बड़ी जिम्मेदारी दी है तथा हम सबको मिलकर इसका निर्वहन करना है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी ने अल्पसंख्यक समुदाय को विशेष संदेश देते हुए कहा था कि गरीबों की तरह देश में अल्पसंख्यकों के साथ भी छल किया गया है, लेकिन हमें इसे खत्म करना है और हमें अल्पसंख्यक समुदाय का विश्वास जीतना है। भारत देश में मुस्लिम, ईसाई, सिख एवं अन्य छोटे-छोटे समुदाय को अल्पसंख्यक की श्रेणी में गिना जाता है। अल्पसंख्यक समुदाय में मुस्लिम समाज सबसे बड़ा है और इसकी भागीदारी भी बहुत अहम है। अल्पसंख्यक समुदाय में मुस्लिम एक बड़ा समुदाय है। मुस्लिम समुदाय की देश में लगभग 14% आबादी है। 2014 में lok sabha chunav से पहले भारतीय जनता पार्टी ने सबका साथ और सबका विकास का नारा दिया था। इसके अतिरिक्त विभिन्न मौकों पर प्रधानमंत्री मोदी ने अल्पसंख्यक को संदेश देते हुए यह बताया है कि हमारी सरकार में किसी भी धर्म के नागरिकों के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। मुस्लिम समुदाय के सबसे बड़े त्योहार में शामिल ईद उल फितर पर प्रधानमंत्री मोदी ने अल्पसंख्यक वर्ग में 5 करोड़ छात्रों को प्रधानमंत्री छात्रवृत्ति देने का ऐलान किया है।
केंद्रीय अल्पसंख्यक मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने इस योजना का ऐलान करते हुए अगले पाँच वर्षों में पाँच करोड़ विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति देने का वादा किया है। प्रधानमंत्री छात्रवृत्ति योजना की सबसे खास बात यह है कि इसके तहत 50 फीसदी छात्रवृत्ति छात्राओं को दी जाएगी। इसी तरह की खबरों को अपडेट जानने के लिए आप GOV News को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और हो सके तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सभी को ये पता चल सके। आप कमेंट बॉक्स में modi sarkar की इस योजना जो modi sarkar ने लागू करने की सोच रखी है और modi sarkar अब अगले कुछ समय में लागू कर भी देगी, इसके लिए आपका क्या विचार है, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हम जो भी इस तरह की न्यूज़ आए वो हम आपको सबसे पहले बता दें और चैनल को के बेल आइकन को जरूर से दबा दें ताकि हम कोई भी अपडेट आप तक पहुंचाए तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपने अपना नाम और अपने राज्य का नाम जरूर से लिखें ताकि हम उस राज्य की, आपके राज्य की जो भी खबरें, आपसे जुड़ी हुई खबरें जो आएंगी वो हम आपको लाते रहेंगे और आपको उस खबर की जानकारी मिलती रहेगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दे और वीडियो को लाइक करें।